जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV INDIA. जेएनयू काफी लंबे समय से खबरों में बना हुआ है और आए दिन जेएनयू से संबंधित कोई ना कोई खबर सोशल मीडिया में वायरल हो जाती है और अफवाहों के बाजार में बहुत सस्ते दामों पर बेची जाती है।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
ऐसी ही एक खबर जेएनयू यानी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी को लेकर सोशल मीडिया के बाजार में उड़ चुकी है और वायरल हो रही खबर जिसमें लिखा है टाटा अब नहीं देगा जेएनयू के छात्रों को नौकरी। लेकिन जब MTTV इंडिया ने इस वायरल पोस्ट की पड़ताल की तो पता चला यह दावा गलत है। टाटा ने ऐसा कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। चलिए पहले आपको बताते हैं कि असल में वायरल पोस्ट है क्या। वायरल हो रहे टेक्स्ट पोस्ट में लिखा है, स्वागत योग्य, टाटा कंपनी ने जेएनयू के छात्रों को दिया आजादी, अब नहीं देगा टाटा जेएनयू के छात्रों को नौकरी। और आप इस वायरल पोस्ट के स्क्रीनशॉट को अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इस पोस्ट को देखने के बाद जब पड़ताल शुरू की गई तो मेन स्ट्रीम मीडिया पर इस वायरल पोस्ट को से संबंधित खबर को ढूंढा गया। इसमें हमने टाटा जेएनयू, टाटा एचआर के कीवर्ड से गूगल पर खूब सर्च किया, पर हमारी टीम को इससे संबंधित कोई भी खबर नहीं मिली। इसके बाद हमने रुख किया टाटा ग्रुप की वेबसाइट पर, जहां भी हमें इससे संबंधित कोई जानकारी नहीं मिली, ना ही इससे संबंधित कोई नोटिस या विज्ञप्ति हमें दिखाई दी जो इस वायरल पोस्ट से संबंध रखती हो। इसके बाद हमने टाटा ग्रुप की वेबसाइट पर करियर सेक्शन को भी तलाशा, जहां भी जेएनयू के छात्रों को नौकरी न देने से संबंधित कोई नोटिस हमें नहीं दिखा। इसके बाद हमने कंपनी से संबंधित सोशल मीडिया अकाउंट्स भी देखे, जिसके बाद अंत में हमें एक जवाब मिला, वो भी Twitter पर। टाटा कंपनी का Twitter handle at the rate Tata companies ने 15 फरवरी 2016 को एक ट्वीट का रिप्लाई किया है। इसमें at the rate Amit forty nine नाम के ट्विटर हैंडल ने 15 फरवरी 2016 को टाटा ग्रुप को टैग करते हुए एक फोटो शेयर करी है, जिसमें रतन टाटा की तस्वीर के साथ लिखा था, रतन टाटा ने बड़ी घोषणा, अब से टाटा कंपनी किसी भी जेएनयू छात्र को नौकरी नहीं देगी, जो देश का नहीं हुआ कंपनी का कैसे होगा, भारत माता की जय। और पूछा था at the rate Tata company क्या यह सही है, क्या श्री टाटा ने ऐसा कोई comment किया है। इस ट्वीट के रिप्लाई में at the rate Tata companies ने लिखा था, mister Tata has not issued any such statement, जिसका हिंदी अनुवाद होता है श्री टाटा ने ऐसा कोई बयान नहीं दिया। हमें खबरें देखने पे पता चला कि ऐसी ही एक खबर पहले भी वायरल हो चुकी है। अजमेर में भी ऐसी खबर खूब वायरल हो रही है और अजमेर के कई सोशल मीडिया उपयोगकर्ता इस तरह की पोस्ट को व्हाट्सएप और फेसबुक पर पोस्ट कर रहे हैं। लेकिन आपको अब ये पड़ताल देखने के बाद पता चल गया होगा कि ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारी पड़ताल में वायरल पोस्ट गलत और भ्रामक पाई गई है। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV India के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।